नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician Theory के 1500 एमसीक्यू सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर 30 के बारे में। उनतीस पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 826 है, कंट्रोल पैनल जमीन से किस ऊंचाई पर इंस्टॉल होती है? कंट्रोल पैनल होती है वह जमीन से किस ऊंचाई पर इंस्टॉल होती है? एक मीटर, एक पॉइंट पाँच मीटर, दो मीटर या दो पॉइंट दो मीटर। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से, फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों कंट्रोल पैनल होती है वह जमीन से दो मीटर की ऊंचाई पर इंस्टॉल होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, बायोगैस ऊर्जा संयंत्र में कौन से पदार्थ कैसे उत्पन्न करते हैं? पशुओं का गोबर, मानव मलमूत्र, पालतू पक्षियों का मलमूत्र या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दे रखा सीआरओ खालिस्तान प्रदर्शित कर सकता है एसी सिग्नल को, डीसी सिग्नल को, ये वो भी दोनों को या इनमें से कोई नहीं। तो सीआरओ होता है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप, वह किसको प्रदर्शित कर सकता है इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों को, अर्थात एसी सिग्नल व डीसी सिग्नल दोनों को प्रदर्शित कर सकता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक सेल्फ एक्साइटेड जनरेटर में वोल्टेज उत्पन्न नहीं हो रहा है, इसके लिए उपयुक्त उपाय कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा है स्पीड को बढ़ाना, बी दे रखा फील्ड परिपथ में प्रतिरोध बढ़ाना, सी दे रखा है फील्ड परिपथ के कनेक्शन रिवर्स करना, डी दे रखा फील्ड परिपथ के प्रतिरोध कम करना। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फील्ड परिपथ के कनेक्शन को क्या करना है, रिवर्स करना है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, थायरिस्टर बंद हो जाता है जब एनोड का करंट खाली स्थान से नीचे हो जाता है, फॉरवर्ड करंट से, रिवर्स करंट से, लेचिंग करंट से या होल्डिंग करंट से। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा थायरिस्टर बंद हो जाता है जब एनोड का करंट लेचिंग करंट से नीचे हो जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि धारा और वोल्टेज 90 डिग्री से फेज से बाहर है तो शक्ति क्या होगी? न्यूनतम, अधिकतम, शून्य या सतत। राइट आंसर बताओ कौन सा होगा इनमें से, फटाफट से कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C.
अगला क्वेश्चन रखा, फ्लोरोसेंट लैंप के दोनों सिरों के काले पड़ने का संभावित कारण इनमें से कौन सा है? फ्लोरोसेंट लैंप को बार बार शुरू करना, बी दे रखा है कम या अधिक वोल्टेज, सी दे रखा अनुचित बैलास्ट, डी दे रखा उपरोक्त सभी। तो फ्लोरोसेंट लैंप होता है उसके अगर दोनों सिरे काले पड़ जाते हैं तो इसका मुख्य कारण कौन सा है इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के कारण यह काला पड़ सकता है। फ्लोरोसेंट लैंप को बार बार शुरू करने से भी हो सकता है, कम या अधिक वोल्टेज से भी हो सकता है, या अनुचित बैलास्ट से भी हो सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन रखा है, एक कंडक्टर में पैदा हुई ऊष्मा किसके वर्ग के समानुपाती होती है? शक्ति के, प्रतिरोध के, तापमान के या करंट के? तो चालक में पैदा हुई ऊष्मा किसके वर्ग के समानुपाती होती है? इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा करंट के, अर्थात धारा के वर्ग के समानुपाती होती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, अपने साथ जुड़े बदलते हुए फ्लक्स के कारण प्रेरित ईएमएफ पैदा करने वाले कॉइल का गुणधर्म इनमें से क्या है? प्रतिरोध, प्रतिघात, धारिता या प्रेरकता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रेरकता। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, केवीएल किस सिद्धांत पर काम करता है? किरचॉफ वोल्टेज लॉ होता है वह किस सिद्धांत पर काम करता है? आवेश संरक्षण का नियम, ऊर्जा संरक्षण का नियम, अनन्य प्रेरण या विद्युत चुंबकीय प्रभाव का नियम। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा संरक्षण का नियम। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन रखा, चार संयोजी इलेक्ट्रॉनों से कम परमाणु क्या होते हैं? चालक, अचालक, अर्धचालक या तो ये या बी। तो चार संयोजी इलेक्ट्रॉनों से कम परमाणु क्या होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा चालक होते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ट्रांजिस्टर में डिप्लीशन परतों की संख्या कितनी होती है? दो, तीन, चार या पांच? तो कितनी होती है? एक ट्रांजिस्टर होता है उसमें डिप्लीशन परतों की संख्या बतानी है कितनी होती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किसे घटाने के लिए ट्रांसफार्मर के कोर को लेमिनेटेड किया जाता है? एडी करंट लॉस को, हिस्टेरेसिस लॉस को, कॉपर लॉस को या आयरन लॉस को? तो किसे घटाने के लिए ट्रांसफार्मर के कोर को लेमिनेटेड किया जाता है, अर्थात पटलित किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एडी करंट लॉस को। भंवर धारा हानि को कम करने के लिए ट्रांसफार्मर के कोर को लेमिनेटेड किया जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक शुद्ध अर्धचालक में शुद्धता संकलित की जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? मिश्रण, डोपन, अपवाह या सम्मिश्रण। राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक शुद्ध सेमीकंडक्टर में शुद्धता संकलित की जाने की प्रक्रिया को कहा जाता है डोपन। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, टेप रिकॉर्डर में निम्नलिखित में से कौन सा मोटर प्रयुक्त किया जाता है? Reluctance motor, hysteresis motor, shaded pole motor या सर्वो मोटर। तो टेप रिकॉर्डर में कौन सी मोटर का उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हिस्टेरेसिस मोटर का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा चार चार हेनरी इंडक्टेंस के कॉइल में 16 वोल्ट का ईएमएफ लगाया जाता है, तो करंट में बदलाव की दर क्या होनी चाहिए? फटाफट से बताओ करंट में बदलाव की दर क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सोलह बटे चार। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार एम्पियर प्रति सेकंड। करेक्ट आंसर क्या होगा? चार एम्पियर प्रति सेकंड, अर्थात इसमें हो जाएगा आई बराबर वी बटे एल। तो वी का मान कितना दे रखा है? सोलह बटे एल का मान दे रखा है चार हेनरी। तो राइट आंसर क्या होगा? चार एम्पियर प्रति सेकंड। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अगर प्लस दो कुलम्ब और माइनस पांच कुलम्ब आवेश वाले दो आवेश किए गए पिंडों को संपर्क में लाया जाता है तो कुल आवेश क्या होगा? कुल आवेश ज्ञात करके बताना है, जहां पॉजिटिव में दो दे रखे हैं और नेगेटिव में पांच दे रखे हैं। तो फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा माइनस पाँच में से प्लस का दो घटाएंगे तो कितना बचेगा? माइनस का तीन बच जाएगा। तो राइट आंसर क्या होगा? माइनस तीन कुलम्ब। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लोडित स्थितियों के अंतर्गत दो समरूप ट्रांसफार्मरों की दक्षता को किसके द्वारा निर्धारित किया जा सकता है? शॉर्ट सर्किट परीक्षण, ओपन सर्किट परीक्षण, बैक टू बैक परीक्षण या डाइलेक्ट्रिक परीक्षण। तो लोडित स्थितियों के अंतर्गत दो समरूप ट्रांसफार्मरों की दक्षता को किसके द्वारा निर्धारित किया जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बैक टू बैक परीक्षण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ट्रांसफार्मर में गुंजन की आवाज मुख्यतः किस कारण से होती है? लोड बदलने के कारण, यांत्रिक कंपन के कारण, मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के कारण या transformer oil के कारण। तो ट्रांसफार्मर में गुंजन की आवाज मुख्यतः किस कारण से होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के कारण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसे मापने के लिए ऑप्टिकल पायरोमीटर उपयोग किया जाता है? प्रकाश तीव्रता को, निम्न तापमान को, उच्च तापमान को या आर्द्रता को। तो किसे मापने के लिए ऑप्टिकल पायरोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च तापमान को मापने के लिए ऑप्टिकल पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, एलिवेटर्स के लिए किस प्रकार की मोटर का उपयोग किया जाता है? Synchronous motor, induction motor, DC shunt motor या स्टेपर मोटर। तो एलिवेटर के लिए किस प्रकार के मोटर का उपयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा इंडक्शन मोटर का। करेक्ट आंसर क्या होगा? प्रेरण मोटर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि एक लोड पर वोल्टता में गिरावट करनी हो तो रजिस्टर में क्या करना होता है? स्थित होना होता चाहिए, श्रेणी, समानांतर, मिश्रित या अनियत। राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों यदि एक लोड पर वोल्टता में गिरावट करनी होती है तो रजिस्टर को श्रेणी में स्थित होना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक तुल्यकालिक मोटर अनिवार्य रूप से खाली स्थान वाली मोटर होती है। अग्रणी शक्ति गुणांक, एकक शक्ति गुणांक, नियत चाल या भिन्न चाल। तो इनमें से अनिवार्य रूप से किस गुणांक वाली मोटर होती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों यह अग्रणी शक्ति गुणांक पर भी काम कर सकती है, एकक शक्ति गुणांक पर भी काम कर सकती है, नियत चाल पर भी काम कर सकती है, भिन्न चाल पर काम नहीं कर सकती है। तो यहाँ मोटर का क्या पूछ रहा है, अनिवार्य रूप से किस पर काम करती है? तो दोस्तों इसका मुख्य आंसर होगा नियत चाल पर रहती है। एक सिंक्रोनस मोटर क्या होती है? नियत चाल पर काम करती है अनिवार्य रूप से। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, एक ब्रिज रेक्टिफायर में रिपल फ्रीक्वेंसी खालिस्तान द्वारा निरूपित होती है। फ्रीक्वेंसी, दो गुना फ्रीक्वेंसी, तीन गुना फ्रीक्वेंसी या चार गुना फ्रीक्वेंसी। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों एक ब्रिज रेक्टिफायर में रिपल फ्रीक्वेंसी दो गुना फ्रीक्वेंसी से के बराबर होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दे रखा, प्रोटॉन को अन्य प्रोटॉन के निकट लाए जाने पर क्या होता है? गतिज ऊर्जा में वृद्धि, गतिज ऊर्जा में कमी, स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि या स्थितिज ऊर्जा में कमी। तो प्रोटॉन को अन्य प्रोटॉन के निकट लाए जाने पर क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा में वृद्धि होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you.